नमस्कार दोस्तों, मैं हूं sk_sir, आपका self help यूट्यूब चैनल में फिर से स्वागत है। आज हम सीखेंगे कि salary arrear हम किस प्रकार से बनाते हैं जब dongal से साइन करने होते हैं तब। इसमें पूरा प्रोसेस सीखेंगे। यहाँ पे आपको कोई से भी ब्राउज़र में paymanager टाइप करेंगे तो ये पेज खुलेगा। इस पर आपके यूज़र आईडी, पासवर्ड और कैप्चा डालकर लॉगिन करेंगे। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार से पेज खुलेगा। यहाँ चेक बॉक्स पर राइट करना है और take me to main site पे क्लिक करना है। ये क्लिक करने के बाद एक ये पेज खुल जाएगा। यहाँ आपका बिल प्रोसेसिंग पे क्लिक करेंगे और salary प्रिपरेशन के अंदर हम चलेंगे। तो यहाँ पर देखिए आपका एक नया ऑप्शन खुल जाएगा, बिल एलोकेशन। यहाँ पर बिल एलोकेशन क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर बिल टाइप में salary arrear सेलेक्ट करना है और उसके सब टाइप में आपका जो ऑप्शन है इसमें salary arrear, salary arrear option select करेंगे। यहाँ पर ऑब्जेक्ट हेड में आपका जीरो वन salary arrear या salary में जीरो वन आता है और बिल नंबर में आपके रजिस्टर से जो नंबर है वही नंबर यहाँ आपको यहाँ पे अलॉट करने हैं और बिल में उस बिल को सेलेक्ट करना है, ग्रुप को सेलेक्ट करना जिसमें कर्मचारी का नाम है। उसके बाद यहाँ पर सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से एक नया पेज खुल जाएगा। यहाँ आपका bill register detail added successfully, यहाँ ओके के ऊपर क्लिक करेंगे। ये आपका बिल जो है सबमिट हो गया। इसके बाद आपको बिल प्रोसेसिंग में salary प्रिपरेशन में चलेंगे। salary प्रिपरेशन में salary arrear ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस प्रकार से नया पेज खुल जाएगा। इसमें हमें देखो पे मंथ आपका फरवरी दे रखा, पे ईयर भी दे रखा है। यहाँ पर आपको बिल नेम में उस बिल को सिलेक्ट करेंगे जिसमें कर्मचारी का नाम है। यहाँ सेलेक्ट बिल, बिल नंबर अपने पहले दे रखे वो यहाँ सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका यहाँ पर देखिए ये रीजन आ गया, यहाँ लिख दिया S C P salary, third S C P salary arrear. यहाँ नेम या एम्प्लॉय आईडी पर क्लिक करेंगे और नेम पे क्लिक किया है तो यहाँ पर आपका सर्च बॉक्स में कोई भी दो लेटर कर्मचारी के हम टाइप करेंगे, यहाँ से कर्मचारी का नाम सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये सेलेक्ट होने के बाद देखिए इस कर्मचारी का नाम यहाँ बॉक्स में आ गया है। यहाँ पर बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही हम बॉक्स पे क्लिक करते हैं इस प्रकार से आपका खुल जाता है पेज। इसमें आपको यहाँ पर देखिए ऐड अलाउंस जो है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे हम क्लिक करते हैं एक नया पेज जो खुलता है वो इस प्रकार। इसमें आपको डेट डालनी है जहाँ से जैसे कर्मचारी का arrear बनाना है वहाँ से। जैसे मैं डालता हूँ एक अप्रैल 2020 से एक इकतीस जनवरी 2021। अलाउंस के अंदर सेलेक्ट अलाउंस में आपको यहाँ पर बेसिक सेलेक्ट करना है, यानी सौ नंबर लिखे हुए हैं बेसिक, इस पर क्लिक करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपका नीचे इस प्रकार से पेज खुल जाएगा। क्योंकि ये एक ही फाइनेंशियल ईयर का है इसलिए एक साथ आ गया। अगर आपके नहीं आता तो आप टुकड़ों में इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको डिफरेंस अमाउंट डालना जी हाँ साथियों, यहाँ पे ऑलरेडी ड्रान और जो ड्रा होना चाहिए उसका जो अंतर है वो राशि ही आपको यहाँ पे डालनी चाहिए। डिफरेंस अमाउंट डालने के बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है। सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ लिखा हुआ आपका डाटा इंसर्ट सक्सेसफुली, डाटा सफलतापूर्वक प्रविष्ट हो गया। ओके के ऊपर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको फिर से ऐड अलाउंस पे चलना है। यहाँ से आपको डीए सेलेक्ट करना है। इसमें
डेट जो हमने बेसिक में सेलेक्ट की थी वही करेंगे, या डीए का 104 है उसको सेलेक्ट करेंगे तो हमारे पास इस प्रकार से वापस पेज खुल जाएगा। इसके अंदर भी आपका जो पहले ड्रान ऑलरेडी ड्रान अमाउंट और जो ड्रा होना चाहिए उसका डिफरेंस आपको डालना।
इसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद डाटा इंसर्ट सक्सेसफुली का मैसेज आएगा, डाटा सफलतापूर्वक प्रविष्ट किया गया, ओके पर क्लिक करेंगे। इसके बाद वापस ऐड अलाउंस में जाएंगे। यहाँ से हमें एच आर ए सेलेक्ट करना है। इसमें डेट भी वही जो हमने पहले डाली है वो सेलेक्ट कर लेंगे और एच आर ए सेलेक्ट करना है। एच आर ए जो आपका देखिए यहाँ पर दिखा रहे हैं हम आपको, एच आर ए एक सौ सात है, इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो इसके बाद आपका फिर से एक नया पेज खुल जाएगा। यहाँ पर भी एच आर ए का जो डिफरेंस है वही हमें डालना है। उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे और सबमिट पर क्लिक करते ही आपका डाटा इंसर्ट सक्सेसफुली का डाटा सफलतापूर्वक प्रविष्ट किया गया मैसेज आ जाएगा। इसके बाद आपको ऐड डिडक्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको फ्रॉम टू डेट में जो है हमने पहले सेलेक्ट की वही डेट होनी चाहिए। यहाँ पर जैसे एक अप्रैल 2020 से आपकी इकतीस जनवरी 2021 तारीख सेलेक्ट करनी है। सेलेक्ट डिडक्शन में मेरे केस में एनपीएस है, इसलिए ई सी पी एफ दो सौ इकसठ में सेलेक्ट कर रहा हूँ। आपके केस में अगर जी पी एफ है आप जी पी एफ सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर भी आपको केवल डिफरेंस अमाउंट, जी हाँ साथियों, इसमें डिफरेंस अमाउंट ही डालना है और उसका आप डालने के बाद आप इसमें सबमिट बटन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करते हैं एक आपका डाटा इंसर्ट सक्सेसफुली का मैसेज या डाटा सफलतापूर्वक प्रविष्ट हो गया, ओके क्लिक करेंगे। अब आपका देखिए इसमें जो बिल बनकर तैयार हो गया, लेकिन आप इसमें एंट्री आप चेक कर लेवे। जैसे यहाँ पर आपकी एंट्री गलत हो गई थी, यहाँ पर एडिट कर लेंगे और यहाँ एडिट जो भी राशि आपकी डिफरेंस शीट में लिखी हुई है उससे वो आपकी यहाँ पे जैसे एक सौ निन्यानवे करके यहाँ इसको सेव करना है। सेव डाटा अपडेट सक्सेसफुली इस पर ओके करना है। ओके के बाद आपका ये बिल है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए अठारह हज़ार नौ सौ इक्कीस पेबल salary ये नेट अमाउंट आ गया है और अपना बिल बनकर तैयार हो गया है। इसको हम अपने डिफरेंस शीट से भी मिलाकर देख लेंगे ताकि अपनी कोई बिल में कोई गड़बड़ी नहीं हो सके। देखिए आपका पेबल राशि अठारह हज़ार नौ सौ इक्कीस इसके अंदर भी है। इसके बाद आप रिपोर्ट्स में जाकर salary arrear रिपोर्ट्स आप डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ से इनर, आउटर और शेड्यूल तीनों ही रिपोर्ट्स आप जनरेट कर लेंगे। ये देखिए अपने पास रिपोर्ट्स सारी सारी जनरेट हो गई। बिल के अंदर राशि आप देख लीजिए, ये अठारह हज़ार नौ सौ इक्कीस जो हमने बनाया है वही राशि है। इसको हमें अच्छी तरह से चेक कर लेना है। अगर कहीं गलती है उसको हम वापस सुधार कर सकते हैं या एडिट कर सकते हैं। इसके बाद बिल ऑथराइजेशन में आपका अपलोड डॉक्यूमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। आपका ईयर और मंथ ऑलरेडी आ रहा है। बिल टाइप आपको सेलेक्ट करना है। इसमें बिल टाइप में आपका salary arrear है उसको हम सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका ग्रुप नेम जिसका हमने बिल बनाया है उसको हमें सेलेक्ट करना है। यहाँ पर बिल नंबर को सेलेक्ट करना है। उसके बाद हमारे पास एक नया पेज खुलेगा। इसमें अपने को डॉक्यूमेंट salary arrear ऑर्डर को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपने यहाँ पर चूज फाइल का ऑप्शन आएगा, चूज फाइल करेंगे। जहाँ अपने लैपटॉप, कंप्यूटर, लैपटॉप कहीं पे भी फाइल पड़ी है उस फाइल को सेलेक्ट करना है और यहाँ पर अपने को अपलोड कर देना है। ये फाइल अपनी अपलोड हो गई। उसके बाद आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे।
डॉक्यूमेंट अपलोड सक्सेसफुली, यहाँ पर अपने को ओके का बटन दबाना है और ये अपना डॉक्यूमेंट अपलोड हो गया। यहाँ से हम डाउनलोड कर कर इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड करके हम देख सकते हैं कि हमने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया वो सही है कि नहीं। कोने में अपना डाउनलोड हो गया है, इसको खोल कर देखते हैं। ये देखिए, ये आपका कार्यालय आदेश है, जिस स्कूल का है वहाँ से एस सी पी स्वीकृत की है। यहाँ पर आप देखिए, इसको स्क्रॉल करते हैं हम तो यहाँ पर आपका देखिए हुसैन कर्मचारी है, एस सी पी से पूर्व इसका वेतन इकतीस हज़ार सौ, एस सी पी की स्वीकृति दिनांक एक चार दो हज़ार बीस, एस सी पी के उपरांत वेतन, आगामी वेतन वृद्धि और आगामी वेतन वृद्धि के अनुसार इसका जो ये आपका जो कार्यालय आदेश हमने बना रखा है। एस सी पी स्वीकृति का आदेश जो हमने इसी के एक साथ अपलोड कर रखा है। इसके साथ में आपकी डिफरेंस शीट, इन तीनों की एक ही पीडीएफ बनाकर हमें अपलोड करनी। देखिए अपना इसमें अठारह हज़ार नौ सौ इक्कीस पेमेंट लिखा हुआ है। इस सब का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा, अगर आप देखना चाहें तो उसमें से आप देख सकते हैं। इसके बाद आप बिल प्रोसेसिंग में आप डीडीओ फॉरवर्ड टू डीडीओ इस पर क्लिक करेंगे, आपका ये पेज खुलेगा। यहाँ पर सेलेक्ट बिल टाइप में salary arrear bill select कर लेंगे और यहाँ पर आप सेलेक्ट बिल नेम जो उनका बिल बनाया वो सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ चेक बॉक्स पर राइट लगाना है और यहाँ पर आपका सबमिट बटन है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद एक मैसेज आएगा जो आपका इस प्रकार से है कि ये data insert details insert successfully, इसको ओके कर देना है। इसके बाद आपको फॉरवर्ड करना है। यहाँ आपका बिल फॉरवर्ड सक्सेसफुली ओके पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप डिजिटल साइन करने के लिए इसकी इनर, आउटर और शेड्यूल तीनों प्रकार की रिपोर्ट्स आप डाउनलोड कर लेंगे। इस प्रकार से आपकी रिपोर्ट्स सारी डाउनलोड हो गई, इसको मिनिमाइज कर लेंगे। इसके बाद ऑथोराइजेशन में आपका डिजिटली साइन, तो डिजिटल साइन में क्लिक करना है। यहाँ पर आपका देखिए ये पेज खुल गया, इसमें महीना और ईयर लिखा हुआ और बिल सेलेक्ट करना है, salary arrear. यहाँ पे बिल नेम सेलेक्ट करना, यहाँ आ गया अपना बिल। इसको चेक बॉक्स को राइट करना है। चेक बॉक्स को राइट करने के बाद इस प्रकार से आपका इधर लिखिए टोटल प्राइस तीन आ गया। यहाँ DSC sign by DSC select करना है, ठीक है दोस्तों, साइन बाय डीएससी जिसे अपन dongal कहते हैं। यहाँ आपका साइन फाइल पे क्लिक करेंगे तो ये एक नया पेज खुलेगा, यहाँ पे आपको ओके करना है।
यहाँ ओके करते ही एक नया पेज खुलेगा। यहाँ पर आपके dongal के जो भी पासवर्ड है वो यहाँ पर डालने हैं और फिर आपको ओके करना है। अब ओके करने के बाद आपकी जो है फाइल सारी की सारी साइन हो जाएगी। देखिए यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है, फाइल साइन सक्सेसफुली, तो इसको ओके कर देंगे। ओके करने के बाद अपना यहाँ पर देखिए एक लिखा गया कि टोटल फाइल तीन है और साइन फाइल भी तीन हो। उसके बाद आपको ऑथराइजेशन में बिल फॉरवर्ड टू ट्रेजरी पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद नया टैब खुलेगा। इसमें सेलेक्ट बिल टाइप में आप salary arrear bill select करेंगे और यहाँ पर आपका bill name select bill name में आपका जो भी बिल नेम है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। ये ऑटोमेटिक आ जाएगा, जिसका हमने बिल बनाया है उसी को सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपका यहाँ पर एक बिल की डिटेल आ जाएगी नीचे। यहाँ पर चेक बॉक्स पर आपको राइट का निशान करना है और उसके बाद आपको फॉरवर्ड पे क्लिक करना है। जैसे ही फॉरवर्ड पर क्लिक करते हैं अपना जो एक मैसेज आता है वो कि ये बिल फॉरवर्डेड टू सक्सेसफुली, और इस ओके पे अपने को क्लिक करना, अपना बिल ट्रेजरी चला गया।